फ्रेंड्स, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप लोग अच्छे होंगे। स्वागत है दोस्तों आप सभी लोगों का आपके अपने ही चैनल Cric11prediction में। दोस्तों आज की वीडियो में हम लोग किसी मुकाबले को कवर नहीं करने वाले हैं। आज के मुकाबले में हम लोग एक बहुत ही बेसिक टॉपिक और कह सकते हो बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक को कवर करने वाले हैं कि dream11 में c vc किस तरह से बनाया जाए। और आप लोगों को मालूम है दोस्तों, मैं कोई भी वीडियो बनाने से पहले खुद भी उस पर काफ़ी ज़्यादा रिसर्च करता हूँ। तो मैंने यूट्यूब पर गया, सर्च किया मैंने कि dream11 में c vc कैसे बनाया जाए। तो मैंने काफ़ी ज़्यादा लोगों की वीडियो देखी, लेकिन कह सकते हो एक मतलब मुझको सेटिस्फेक्शन नहीं मिला। जो कि मुझको जानना था वो किसी ने नहीं बताया था वीडियो में। तो ऐसे में मैंने सोचा कि ऐसा भाई इतना बेसिक मिस्टेक जो कि सारे लोग कर रहे हैं, ऐसा क्या कुछ होता है dream11 में कि आपकी ग्यारह खिलाड़ी अगर ड्रीम टीम में भी शामिल रहते हैं तब भी आप नहीं जीत पाते हो, ग्रैंड लीग मिस कर देते हो, स्मॉल लीग में आप लोगों का लॉस होता है। तो इसके पीछे बेसिक रीज़न क्या है वीडियो में मैं आप लोगों को अच्छे से बताऊँगा और किस तरह से आप लोग मतलब इसको अच्छे से सुधार सकते हो ये भी मैं आप लोगों को गाइडेंस करूँगा। तो without wasting your time video को हम लोग स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे दोस्तों देखिए कुछ आप लोगों के लिए बेसिक रूल है यहाँ पे, और मैं कहूँगा ज़्यादा नहीं, चार स्टेप आप अगर फॉलो कर लोगे ना तो आप लोग कभी भी c vc बनाने में कभी भी आप लोग कतराओगे नहीं, ठीक है। तो ऐसे में क्या कुछ है ये मैं आप लोगों को बताता हूँ। सबसे अच्छे पहली बात जो है कि आप लोग टीम की स्ट्रेंथ देखिए, जो कि मेरा पहला यहाँ पे टॉपिक है सी टीम स्ट्रेंथ। अब ये क्या चीज़ है मैं आप लोगों को यहाँ पे अच्छे से फॉर प्रैक्टिकल आप लोगों को बता देता हूँ। देखिए मुकाबले किसके किसके बीच में खेले जाने वाला है। यहाँ पे एक एग्जाम्पल के तौर पे पाकिस्तान और इंग्लैंड के बीच में मुकाबला खेला जाएगा। अगर आप दोनों टीमों की यहाँ पे कंपैरिजन कीजिएगा तो कह सकते हो दोनों एक तरह से मजबूत टीम है, ठीक है। कोई टीम यहाँ पे कमजोर नहीं है, कोई टीम यहाँ पे बहुत मजबूत नहीं है, दोनों अपनी लेवल की टीम है। तो ऐसे में दोस्तों जब ये ऐसा मुकाबला होता है ना तो आप लोग इसमें किस तरह के c vc ट्राई कर सकते हो मैं आप लोगों को यहाँ से बता देता हूँ। मुकाबला खोलता हूँ, ठीक है। पहले तो देखिए आप लोग स्मॉल लीग में टीम कैसे बनाई जाए ये वाली जाकर वीडियो आप लोग देख लेना, इस वीडियो के बाद ही देख लेना, वो देख लेना। पहले आप लोग सही प्लेयर सिलेक्ट किए रहोगे तभी तो c vc बनाओगे। क्या मालूम जिसको c vc बनाना है आप लोग अपनी टीम में ही उसको नहीं लिए हो, तो ऐसे में तो c vc बनाना दूर आपकी टीम में ही नहीं है खिलाड़ी, तो फिर तो दिक्कत हो जाएगा। तो ऐसे में आप लोग जाओ पहले स्मॉल लीग की वीडियो देख लेना, उसके बाद ये वीडियो देख लेना, या तो फिर इसी वीडियो को देख लो उसके बाद वो वीडियो देख लेना, ठीक है। तो फिलहाल यहाँ पे मान लो आपने सारे खिलाड़ी को यहाँ पे सिलेक्ट कर लिया। अब c vc में आप लोग क्या कुछ मिस्टेक करते हो, तो यहाँ पे ये छठा टी ट्वेंटी आई का मुकाबला खेला जा रहा है पाकिस्तान इंग्लैंड के बीच में। अब मुझको नहीं मालूम आप ये वीडियो कब देख रहे हो, क्योंकि ये वीडियो मैं अपलोड कर रहा हूँ, देख सकते हो 30 सितंबर 2022 को। अब हो सकता है आप इसको 2023 में देख रहे हो, 2024 में देख रहे हो, आप कभी भी देख सकते हो। मैं बता आप लोगों को एक प्रैक्टिकल वाइज बताऊंगा तो आप लोगों को अच्छे से समझ में आएगा। अब यहाँ पे देखो मैंने सारे खिलाड़ी को सिलेक्ट कर लिया। अगर मैं परसेंटेज वाइज आता हूँ यहाँ पे, तो यहाँ पे देखो सबसे ज़्यादा लोग कप्तान किसको बना रहे हैं, मोहम्मद रिजवान को बना रहे हैं, ठीक है। वीसी किसको सबसे ज़्यादा लोग बना रहे हैं, तो यहाँ पे देखिएगा मोइन अली को बना रहे हैं।
तो ऐसे में क्या मोहम्मद रिजवान, मोइन अली स्मॉल लीग के नज़रिए से c vc बनाने के लिए परफेक्ट चॉइस है। आप लोगों को यहाँ से फॉर एग्जांपल और प्रैक्टिकल में आप लोगों को बता यहाँ पे दोस्तों देखिए थोड़ा सा आप लोगों का टेंशन चाहिए, एकदम ध्यान से वीडियो देखिएगा। तो सबसे ज़्यादा लोग कप्तान बना रहे हैं मोहम्मद रिजवान को। तो यहाँ से मोहम्मद रिजवान के रिसेंट परफॉर्मेंस देखा जाए तो क्या कुछ करके आ रहे हैं। तो यहाँ से जो कि पांच मुकाबले खेले गए हैं अगेंस्ट इंग्लैंड, यहाँ पे मोहम्मद रिजवान का पहले आप लोग परफॉर्मेंस देखिए क्या कुछ कर रहे हैं। सबसे पहले देखिए जब पहला मुकाबला खेला गया था तो अड़सठ रनों का स्कोर इन्होंने किया था, ठीक। उसके बाद फिर यहाँ से अठासी रनों का स्कोर किया था, बीच में एक फ्लॉप पारी आई थी, आठ रनों का स्कोर किया था, ठीक। फिर उसके बाद देखिए मोहम्मद रिजवान ने फिर से अट्ठासी रनों की पारी खेली थी और फिर से यहाँ पे तिरसठ रनों की पारी खेली है। तो यहाँ पे अगर मैं आऊँ फिर से यहाँ पे dream11 पे c vc पे, तो मोहम्मद रिजवान जो कि आप लोगों को यहाँ से दिख रहे हैं सबसे ज़्यादा कह सकते हो दोस्तों सेफ में ये है। अब क्यों सेफ में है? बिकॉज इनका जो पांच मुकाबले पिछले आए हैं जिसमें से तो चार अर्धशतक आए हैं, प्लस ये आप लोगों को विकेट कीपरिंग करके देंगे। तो ऐसे में कोई खिलाड़ी एक तो ओपन आ रहा है, इतना कंसिस्टेंट स्कोर कर रहा है, प्लस विकेट कीपरिंग करके दे रहा है। अगर मान लो बैटिंग से फ्लॉप भी हो जाता है तो अगर आप लोगों को दो स्टंपिंग करके दे देता है या फिर दो कैच करके दे देता है, वैसे भी आप लोगों को कम से कम कुछ ना कुछ पॉइंट करके दे ही देगा। तो ऐसे में मोहम्मद रिजवान जो कि एक विकेट कीपर हैं और रिसेंट फॉर्म के बेस पे मैंने जैसे आप लोगों को बताया, देखिएगा तो काफ़ी कंसिस्टेंट स्कोरिंग कर रहे हैं। तो यहाँ पे कैप्टन बनाने के लिए सबसे सेफ यही है, ठीक है। तो फिलहाल देखा जाए तो जनता यहाँ पे इनके साथ सही जा रही है, यहाँ पे चलो आप इन्हीं को बना दो। अब वीसी के तौर पे ज़रा सा चेक किया जाए, यहाँ पे लोग क्या कर रहे हैं, लोग ये कर रहे हैं मोइन अली को बहुत सारे लोग अपना वाइस कैप्टन ट्राई कर रहे हैं। अब आते हैं थोड़ा सा फिर से नोट्स पे और देखते हैं क्या मोइन अली वाइस कैप्टन बनाने लायक खिलाड़ी हैं या टीम में भी रखने लायक हैं कि नहीं। यहाँ पे से मैं आता हूँ और आप लोगों को दिखाता हूँ। तो देखिए मोइन अली ने पिछले पांच मुकाबले में क्या कुछ किया है, यहाँ से मैं पहले इनका हाईलाइट कर देता हूँ, उसके बाद आप लोगों को दिखाता हूँ, ठीक है। तो आप लोग पहले मोइन अली के स्कोर पर नजर रखिए। पहला मुकाबला खेला गया था, यहाँ से देखिएगा सात रन प्लस बॉलिंग से एक विकेट, ठीक। दूसरा मुकाबला पचपन रन बॉलिंग किए थे, विकेट नहीं मिला था। तीसरा मुकाबला बैटिंग से फ्लॉप थे, बॉलिंग से विकेट नहीं मिला था, ठीक। चौथा मुकाबला उनतीस रनों का बैटिंग से स्कोर किया, लेकिन इसमें बॉलिंग नहीं किए थे। और यहाँ से पांचवा मुकाबला देखिएगा आप लोग इक्यावन रनों का स्कोर किए हैं, ठीक। बाकी यहाँ से अगर मैं बॉलिंग इन्फॉर्मेशन में आऊँ, अब जो ये सब आप लोगों को इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ, मैं अपने हर वीडियो में आप लोगों को मैच प्रिडिक्शन जब वीडियो बताता हूँ तो आप लोगों को बताता हूँ ये सब कि कौन खिलाड़ी कितने नंबर पे आता है, बैटिंग रोल उसका क्या है, बॉलिंग रोल में क्या रोल है और कब मतलब टीम में रखने लायक भी है कि नहीं। तो ये सब जानने के लिए, नॉलेज के लिए बाकी चैनल को सब्सक्राइब आप लोग कर लेना। फिलहाल यहाँ पे देखो c vc का मुद्दा है, तो यहाँ से अगर मोइन अली का मैं दिखाऊं आप लोगों को तो यहाँ से देखिए मोइन अली का हाईलाइट करता हूँ। यहाँ से ये बॉलिंग क्या करते हैं कि नहीं करते हैं, तो स्टार्टिंग के तीन मुकाबले में इन्होंने बॉलिंग किया था। यहाँ से देखोगे पहले मुकाबले में दो ओवर की बॉलिंग की थी, ठीक।
उसके बाद एक ओवर की बॉलिंग की थी, उसके बाद तीन ओवर की बॉलिंग की थी। और पिछला जो दो मुकाबला खेला गया है जहाँ पे इन्होंने बॉलिंग नहीं की है, ठीक। तो यहाँ से अगर फिर से यहाँ पे थोड़ा सा मैं स्कोर इनका दिखाता हूँ तो स्टार्टिंग के जो तीन मुकाबले खेले गए मोइन अली ने बॉलिंग की है और बैटिंग से भी कहोगे कि दूसरे मुकाबले में पचपन रनों का यहाँ से इन्होंने स्कोर किया था। लेकिन जो चौथा और पांचवा मुकाबला खेला गया है यहाँ पे इन्होंने बॉलिंग नहीं की है। तो अगर इसके अकॉर्डिंग हम लोग माना जाए तो हो सकता है इस मुकाबले में भी ये बॉलिंग नहीं करें। और बैटिंग डाउन देखिएगा तो लगभग पाँच नंबर पे छः नंबर पे खेलने आ रहे हैं। तो ऐसे में क्या ये c vc बनाने लायक हैं? तो जहां तक दोस्तों मुझको लगता है अगर ये बॉलिंग नहीं करते हैं और जैसे कि इंग्लैंड की टीम एक बहुत मजबूत टीम है और इनका बैटिंग क्रम छः नंबर होने वाला है, तो स्पेशली देखो अगर फर्स्ट भी बैट करती है तो छः नंबर पे थोड़ा प्रिडिक्ट करना मुश्किल होता है, ठीक है दोस्तों। यहाँ तक कि ओडीआई क्रिकेट में भी कई बार बैट्समैन की बैटिंग नहीं आती है, तो यहाँ पे तो टी ट्वेंटी क्रिकेट है यार, मात्र 120 गेंद ही होती है, तो क्या छः नंबर पर आप लोगों को लगता है इनकी बैटिंग आएंगे? और बॉलिंग कर नहीं रहे तो आप लोगों को लगता है कि यार ये c vc बनाने के लिए एकदम परफेक्ट चॉइस है। जहां तक दोस्तों मेरा ओपिनियन है, मुझे मुझे नहीं लगता है कि ये वीसी के लायक खिलाड़ी हैं, क्योंकि देखो स्टार्टिंग के तीन मुकाबले इनका ज़रूर अच्छा गया हो, इसी के बेस पे लोग इनको कह सकते हो। अभी देखो मैच स्टार्ट होने में चार घंटे का टाइम है तो इनको चौदह परसेंट लोग सी वीसी ट्राई कर रहे हैं। बाकी हो सकता है ये ट्वेंटी के भी अबव चल जाए, ट्वेंटी परसेंट बहुत होता है दोस्तों। अगर आप दस कॉन्टेस्ट ज्वाइन कर रहे हो तो आप लोगों के आठ टीम मतलब आठ कॉन्टेस्ट में ये आप लोगों को सी या वीसी वीसी तो कंफर्म मिलने वाले हैं। तो ऐसे में क्या आप इनको वीसी बना सकते हो? तो प्रैक्टिकल वाइज जैसे कि मैंने आप लोगों से कहा कि मैं बता रहा हूँ, तो मुझे नहीं लगता दोस्तों कि वीसी के लायक ये खिलाड़ी हैं। तो ऐसे में आप लोगों के लिए अब सेफ वीसी कौन है? सेफ वीसी के लिए जैसे कि मैंने आप लोगों से फर्स्ट आप लोगों को यही चीज़ बताया था कि पहले आप टीम की स्ट्रेंथ देखिए। तो यहाँ से टीम स्ट्रेंथ में मैंने आप लोगों को बताया कि दोनों टीम बैलेंस है, मतलब दोनों मजबूत टीम है। तो ऐसे में अब जो वीसी के लिए आप लोगों का सबसे सेफ ऑप्शन आता है वो यहाँ से पहले आप देखिए कि कौन सी टीम फर्स्ट बॉल कर रही है और कौन सी टीम फर्स्ट बैट कर रही है, ठीक है। अगर मान लो इंग्लैंड की टीम पहले बॉलिंग कर रही है तो जो कि डेथ बॉलर होते हैं काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं। मैंने आप लोगों से कहा ये सब मैं आप लोगों को बता देता हूँ, मैच प्रिडिक्शन अपनी सारी वीडियो में बताता हूँ कि कौन सा बॉलर डेथ में आएगा, कौन सा बॉलर ओपनिंग में आएगा, ठीक है। तो फिलहाल के लिए मैंने क्या माना है कि इंग्लैंड की टीम फर्स्ट बॉल कर रही है, तो इंग्लैंड की तरफ से अगर डेथ बॉलर देखूँ तो मार्क वुड और क्रिस वोक्स रहने वाले हैं। बाकी यहाँ से एक चीज़ और मैं आप लोगों को दिखा दूँ, थोड़ा सा आता हूँ यहाँ पे, मार्क वुड और क्रिस वोक्स डेथ बॉलर रहने वाले हैं। प्लस यहाँ पे देखिएगा जब जब यहाँ पे मार्क वुड खेलते हैं अच्छी खासी आप लोगों को ओवर करते हैं। दो मुकाबले खेले यहाँ पे से, दोनों मुकाबले में चार चार ओवर की बॉलिंग की है। प्लस यहाँ पे आप लोग अगर इनका परफॉर्मेंस देखोगे मार्क वुड का, तो यहाँ से देखिएगा तीन विकेट तीन विकेट दोनों मुकाबले में निकाले हैं। तो अगर ऐसे इंग्लैंड की टीम फर्स्ट बॉलिंग करती है तो कंफर्म दो ओवर डेथ में डालेंगे। और डेथ में डालने का दोस्तों सबसे बड़ा एडवांटेज ये रहता है, बॉलर अगर विकेट टेकर हो या ना हो 90 परसेंट चांसेस रहता है उसको विकेट मिल ही जाएगी, भले से वो 20 रन इकोनॉमी के पिटाए ये मैटर नहीं करता है, लेकिन उसको विकेट मिल जाएगी। और डेथ में अगर कम से कम दो विकेट भी कोई बॉलर निकाल देता है तो आप लोगों को मालूम है नॉर्मल विकेट का 25 पॉइंट मिलता है, एलबीडब्ल्यू बोल्ड का 33 पॉइंट मिलता है। तो ईजिली आप लोगों को अगर 25 के भी हिसाब से मानो तो आप लोगों को एक बॉलर 50 पॉइंट तो कम से कम देकर जा ही रहा है। और मतलब 50 पॉइंट देने के लिए किसी बैट्समैन को कम से कम 40 रन तो बनाना ही पड़ेगा अच्छे चौके छक्के स्ट्राइक रेट के साथ। तो ऐसे में आप लोगों को मालूम चल गया होगा दोस्तों कि जो टीम, देखो कैप्टन सेफ बनाओ, रिकॉर्ड पहले देख लो, रिसेंट फॉर्म देख लो, प्लेयर्स के स्टेट्स देख लो, ये सब आप लोग सब आप लोगों को मालूम होना चाहिए। ऐसा नहीं कि सिर्फ आप लोग यहाँ पे आओ प्लेयर सिलेक्शन पे देखो और c vc दाब दो, ऐसा नहीं है। आप लोग पहले प्लेयर्स के रिसेंट फॉर्म वगैरह देख लो, उसके बाद कैप्टन तो मैंने आप लोगों को बता ही दिया है, मोहम्मद रिजवान बेस्ट रहने वाले हैं, क्योंकि रिसेंट फॉर्म इनके हक में है। पिछले पांच मुकाबले में चार फिफ्टी आ रही है, प्लस विकेट कीपिंग करेंगे। अब वीसी के तौर पे जैसे कि मैंने आप लोगों से बताया, अगर इंग्लैंड की टीम फर्स्ट बॉल करेगी तो आप लोग यहाँ से मार्क वुड को या फिर देखो क्रिस वॉक्स को भी ट्राई करके चल सकते हो, ठीक है। बाकी फिलहाल मार्क वुड को बना सकते हो because Mark Wood recent form अच्छा है, जब जब खेलें तीन तीन विकेट निकालें तो एक आ, कह सकते हो सेफ में ये वीसी है। अब आप लोग ये मत देखा करो कि दुनिया बना रही कि नहीं बना रही, ठीक है। जनता से आप लोगों को कोई मतलब नहीं है, आपकी टीम यूनिक होनी चाहिए। जनता का क्या है दोस्तों कि पिछले मुकाबले में जो होता है वो उसी के पीछे भागने लगती है, तो आप अपनी बेस पे खेलिए, आप अपनी स्किल्स पे खेलिए। अब वही अगर ऐसा होता है कि पाकिस्तान की टीम फर्स्ट बॉल करती है तो आप इनके देश के बॉलर को बना सकते हो, जो कि यहाँ से हारिस रऊफ रहने वाले हैं। बाकी इनके साथ हारिस रऊफ के साथ हो सकता है मोहम्मद वसीम रहें। तो आप थोड़ा सा पहले इन लोगों का रिसेंट फॉर्म देखिए। मैं आप लोगों को बार बार कहता हूँ, आप लोगों को ये सब मेरी वीडियो में मालूम चल जाता है, तो उसके लिए चाहो तो आप लोग चैनल वगैरह को सब्सक्राइब कर सकते हो। तो जैसे कि मैंने आप लोगों से बताया, हारिस रऊफ देखो जब जब खेल रहे हैं चार चार ओवर की बॉलिंग यहाँ से कर रहे हैं, ठीक है। और थोड़ा सा रिसेंट फॉर्म दिखाऊं तो देखिए दोस्तों कम से कम एक विकेट तो निकाल के दे ही रहे हैं। और पिछले दो मुकाबले का परफॉर्मेंस देखिए, तीन और दो विकेट निकाल के दे रहे हैं। और जैसे कि मैंने आप लोगों से बताया, अगर डेथ में दो विकेट भी निकाल लेते तो इजीली पचास पॉइंट दे देंगे। और किसी बैट्समैन को भाई चालीस रन कम से कम करना ही होगा। और टी ट्वेंटी में काफ़ी दोस्तों मुश्किल होता है किसी बैट्समैन को प्रिडिक्ट करना कि वो चालीस रन करेगा कि नहीं करेगा, क्योंकि आप लोगों को मालूम है जल्दी से क्रिकेट स्टार्ट होता है, जल्दी से खत्म हो जाता है, छोटा सा फॉर्मेट है। तो ऐसे में कर भी सकता है, नहीं भी कर सकता है, थोड़ा सा रिस्क रहेगा। लेकिन बॉलर के पास कम से कम 24 गेंदें तो रहती है ना भाई, और 24 में से सिर्फ दो बॉल उसको विकेट टेकर डिलीवरी चाहिए, बाकी उसमें से 12 बॉल वो डेथ में फेंकता है। और डेथ में मैंने बार बार कहा है, भले से 20 की इकॉनमी से पिटाई, लेकिन उसको चांसेस रहता है विकेट मिलने का। तो होप दोस्तों आप लोग समझ गए होंगे कि यहाँ से c vc किसको ट्राई किया जाए। ये तो मैंने आप लोगों को बताया, अगर सेम स्ट्रेंथ स्ट्रेंथ की टीम हो, मतलब दोनों मजबूत टीम हो, तो आप लोग इस तरह से कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल अगर मजबूत टीम और कमज़ोर टीम खेले तो ऐसे में क्या करोगे, तो ऐसे में और आसान हो जाता है। अब मान लो जैसे इंग्लैंड इंग्लैंड और जिम्बाब्वे का मुकाबला खेला जा रहा है, तो पहले तो आप ये देखो कि कौन सी टीम फर्स्ट बैट कर रही है, कौन सी टीम फर्स्ट बॉल कर रही है। आप लोगों को मालूम है इसमें ज़्यादा ये मैटर नहीं करता है, क्योंकि इंग्लैंड की टीम ही ये मुकाबला जीतने वाली है। तो ऐसे में आप ये करो कि यहाँ से कम से कम चार बॉलर इंग्लैंड के ले लो और टॉप थ्री बैट्समैन ले लो इंग्लैंड के। और आप लोग चाहो तो अगर इंग्लैंड की टीम फर्स्ट बैट कर रही है तो आप लोगों को मालूम होना चाहिए दोस्तों कि जिम्बाब्वे के खिलाफ कम से कम कुछ नहीं तो 200 का आंकड़ा तो इंग्लैंड की टीम लगाने वाली है। तो अगर टॉप थ्री आप अपने टीम में ले रहे हो तो टॉप थ्री में ही आप c vc बना सकते हो। और अगर इंग्लैंड की टीम चेज कर रही है तो आप लोगों को ये अंदाज़ा लगाना होगा, खुद के माइंड में सोचना पड़ेगा कि इंग्लैंड की बॉलिंग काफ़ी ज़्यादा मजबूत है तो उसके सामने ज़्यादा से ज़्यादा जिम्बाब्वे की टीम बनाएगी तो एक रन बनाएगी। तो ऐसे में इंग्लैंड के बॉलर c vc के लिए एक बहुत ही अच्छे यहाँ पे चॉइस होने वाले हैं। तो आप दोनों यहाँ पे समझ गए होंगे, दोनों कंडीशन में आप c vc किसको ट्राई करके चल सकते हो, ठीक है। यहाँ से हुआ हम लोगों का पहला यहाँ पे कवर हो गया, पहला स्टेप कवर हुआ। दूसरा स्टेप ये है कि बैटिंग ऑर्डर आप लोगों को मालूम होना चाहिए। वही चीज जो कि मैंने आप लोगों को अभी इंग्लैंड जिम्बाब्वे के मुकाबले में बताया है। पहले देखो आप लोग ये देखो कि स्ट्रेंथ आप लोगों को टीम का मालूम होना चाहिए, उसके बाद बैटिंग ऑर्डर देखो। दोस्तों कई बार ऐसा होता है, मान लो इंग्लैंड और जिम्बाब्वे का मुकाबला खेला जा रहा है, ओपनिंग करने का एलेक्स हेल्स के साथ मान लो जैसन रॉय आ रहे हैं, ठीक, वन डाउन पे आप लोगों को जो रूट दिखाए जा रहे हैं। लेकिन टी ट्वेंटी में अगर पंद्रह ओवर की साझेदारी हो जाती है और पंद्रह ओवर तक मान लो अगर कोई विकेट नहीं गिरता है तो आप लोगों को मालूम है भाई कि अगर पंद्रह ओवर तक इंग्लैंड की टीम अगर 140 160 रन लगा देती है तो ऐसे में जो रूट जो कि कह सकते हो टेस्ट क्रिकेट के बेस्ट बैट्समैन है, लेकिन टी ट्वेंटी में उनको बहुत ज़्यादा प्रेफर नहीं किया जाता है। तो हो सकता है अगर इंग्लैंड टीम के पास लियम लिविंगस्टन खेल रहे हैं तो आप लोगों को भले से वो बैटिंग सेक्शन पे पांच नंबर पे दिखाई जा रहे हो, लेकिन हिटिंग करने के लिए जब आखिरी के चार ओवर बचेंगे तो आप लोगों को निश्चित तौर पे कोई हिटर आएगा। लियम लिविंगस्टन हो गए, जॉस बटलर हो गए, भले से उनका बैटिंग डाउन नीचे दिखा रहा है उससे नहीं मतलब है, आप लोगों को खुद के माइंड में एक प्रिडिक्ट करना पड़ता है कि भाई पहले कौन सी टीम खेल रही है और कितना स्कोर बनना चाहिए और उसके बाद कौन सा बैट्समैन आ सकता है। तो अगर 140 160 रनों की साझेदारी हो रही है फर्स्ट 15 ओवर में तो आप लोगों को मालूम है कंफर्म कोई हिटर ही कोई टीम भेजेगी। तो ऐसे में लियम लिविंगस्टन को आप चाहो तो टीम में ट्राई कर सकते हो, फिर उसके बाद चार बॉलर अपने टीम में ले रहे हो। ये चीज़ बैटिंग ऑर्डर भी बता दिया मैंने आप लोगों को, होप कि दो यहाँ से पॉइंट कवर हो गया। अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है एक यहाँ पे सी फॉर्मेट। ये क्या होता, होता है दोस्तों, ये सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो कि आप लोगों को कोई भी नहीं बताएगा, ठीक है। मैं, मैंने बहुत सारी, मैंने खुद भी वीडियो देखी, यहाँ पे आप लोगों को ये चीज़ कोई नहीं बताएगा कि फॉर्मेट क्या चीज़ होता है। दोस्तों फॉर्मेट का मतलब ये है कि आप पहले देखो कि आप लोग कौन सा यहाँ पे खेल रहे हो, टी ट्वेंटी खेल रहे हो, टी टेन खेल रहे हो, ओडीआई क्रिकेट खेल रहे हो या फिर टेस्ट क्रिकेट खेल रहे हो। फॉर एग्जाम्पल मान लो कि आप लोग टेस्ट क्रिकेट खेल रहे हो। अब टेस्ट क्रिकेट में आप लोगों को मालूम है भाई कि हाईएस्ट स्कोर किसका है, तो ब्रायन लारा ने बनाया था कि 400 रन बना दिया था भाई एक ही पारी में। अब 400 रन अगर कोई खिलाड़ी बनाता है, आप उसको कप्तान बना देते हो तो दो गुना पॉइंट तो वैसे ही मान लो 800 पॉइंट दे दिए, प्लस उसमें क्या आप लोगों को चौके छक्के के बोनस कम से कम मान लो यार 900 पॉइंट। अब 900 पॉइंट आप समझ रहे हो बहुत बड़ी चीज़ होती है टेस्ट क्रिकेट में। अब कोई बॉलर कितनी विकेट निकालेगा कि 900 पॉइंट आपको देगा। अगर मान लो ये सामने वाली टीम को अगर दो बार भी वो ऑल आउट कर देता है कोई एक बॉलर तो आप लोगों को इतना पॉइंट नहीं दे पाएगा, क्योंकि टेस्ट क्रिकेट में क्रिकेट में पॉइंट ही कितना मिलता है, मात्र 16 पॉइंट मिलता है दोस्तों एक विकेट का, एक सिंपल विकेट का 16 पॉइंट मिलता है। और I think L B W bowled के बहुत ज़्यादा मिलता होगा तो 22 पॉइंट मिलता होगा, उससे ज़्यादा नहीं मिलता होगा। लेकिन टेस्ट क्रिकेट में आप लोगों को मालूम है एवरेज कम से कम कोई बैट्समैन आप लोगों को आसानी से 70 से 80 रन करके दे ही सकता है। तो ऐसे में जैसे कि मैं आप लोगों को यहाँ से कैलकुलेटर ओपन करके भी आप लोगों को यहाँ से दिखा देता हूँ। तो यहाँ से मान लो फॉर एग्जांपल मैंने आप लोगों को कैलकुलेटर ओपन किया, 16 नॉर्मल विकेट का मैंने माना है, मान लो बीस, बीस पॉइंट मान लो, ठीक है। और कोई बॉलर ज़्यादा से ज़्यादा निकालेगा टेस्ट क्रिकेट में, ऑन एन एवरेज आप पाँच विकेट उससे मान के चल सकते हो। मान लो पाँच विकेट निकालता है तो सौ पॉइंट देता है। इसमें मान लो आप लोग उसका एल बी डब्ल्यू ये वो एल बी डब्ल्यू तो मैंने मान लो सा, सारा ही एल बी डब्ल्यू एक तरह से मैंने मान लिया है, क्योंकि सोलह ही विकेट तो होता है नॉर्मल पॉइंट, नॉर्मल विकेट के। तो यहाँ से मान लो सारा ही मैंने एल बी डब्ल्यू मान लिया है, प्लस आप लोग इसमें थोड़ा सा बोनस पॉइंट मान सकते हो कि three wicket haul, four wicket haul, तो यहाँ पे आप लोग इसको 120 कर लो। चलो मैं इसको भी 120 कर देता हूँ, ठीक है। सिंपल यहाँ पे सौ आया है, मैं इसको 120 कर देता हूँ। अब 120 पॉइंट देने के लिए उसको कम से कम कुछ नहीं दोस्तों तो पाँच विकेट तो निकालना पड़ेगा ही पड़ेगा, ठीक है। और on on an average bowler निकाल लेते हैं, टेस्ट क्रिकेट में चार विकेट पाँच विकेट निकाल लेते हैं, लेकिन बैट्समैन भी यार रन बनाता है। अब उसमें बैटिंग ऑर्डर बहुत ज़्यादा मैटर नहीं करता है, ठीक है। आप पाँच नंबर के भी बैट्समैन को सी बना सकते हो, ओपनर को भी बना सकते हो, लेकिन जहां तक मुझको लगता है दोस्तों कि आप बैट्समैन में ही बनाओ, क्योंकि अगर कोई बल्लेबाज सत्तर रन कर रहा है तो आसानी से सत्तर रन के सत्तर पॉइंट प्लस उसमें चौके छक्के होंगे कुछ, तो मान लो सौ पॉइंट दे दे रहा है। अब सत्तर रन करके एक ही पारी में वो आराम से आप लोगों को सौ पॉइंट दे सकता है। और यहाँ पे दोनों पारी मिलाकर कोई बॉलर मुश्किल से पाँच विकेट निकालता है, क्योंकि बॉलर आप लोगों को मालूम है हर मुकाबले में पांच बॉलर खेलते हैं, तो पांचों में ज़रूरी है क्या कि कोई एक ही बॉलर बार बार आप लोगों को दोनों इनिंग में पांच पांच विकेट निकाल ले। लेकिन बैट्समैन से आप लोग उम्मीद लगा सकते हो, क्योंकि एक जब एक बैट्समैन जब क्रीज पर खेलने आएगा तो वो खुद ही के ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी लेकर अपने ही बैट से खेलेगा, ठीक है। जब सामने वाले को स्ट्राइक मिलेगी तो वो खेलेगा, नहीं तो फिर वो खेलेगा। तो ऐसे में एक बैट्समैन से कम से कम दोनों पारी मिला के आप लोग सौ रन तो एक्सपेक्ट करके चल ही सकते हो। अब सौ रन बनाने का मतलब उस आपके बॉलर से भी ज़्यादा वो पॉइंट देकर जाएगा, वन थर्टी प्लस के वो आसानी से पॉइंट देकर जाएगा। मैं अगर इसमें इंक्लूड करूँ फोर सिक्स तो। और अगर आप लोग ऑलराउंडर को बनाते हो तो और भी अच्छी बात है, क्योंकि देखो मुझे जहां तक दोस्तों लगता है टेस्ट क्रिकेट में आप बॉलर को छोड़कर बैट्समैन और ऑलराउंडर पे c vc का फोकस करोगे तो बहुत ही अच्छा रहने वाला है, ठीक है। बाकी और टी ट्वेंटी और टी टेन में आप लोग बना सकते हो, वहाँ पे बॉलर ठीक रहते हैं, लेकिन ओडीआई क्रिकेट में दोनों को बना सकते हो, लेकिन टेस्ट क्रिकेट में जहाँ तक मुझको लगता है आप लोग बैट्समैन या फिर ऑलराउंडर में फोकस करो। होप आप लोग यहाँ से समझ गए हो। तीसरा भी, चौथा दोस्तों ये है कि आप लोग पहले देखो कि यहाँ पे से जो टीम, जो दो टीम खेल रही हैं उसमें से प्रमुख कितने बैट्समैन खेल रहे हैं और प्रमुख कितने बॉलर खेल रहे हैं। मतलब बताने का ये है कि कई बार होता है किसी टीम में सात-सात बॉलर खेलते हैं, मान लो उसमें से रेगुलर चार बॉलर हैं और दो मान लो उसमें ऑलराउंडर है, कोई एक पार्ट टाइमर है। तो अब ये देखो सामने वाली टीम में कितने खेल रहे हैं। अब सात बॉलर खेलने का मतलब है कि अगर सातों ओवर डालेंगे तो उसमें से ओवर कटेगा, जो कि मान लो प्रमुख बॉलर है, आप उसको कैप्टन वाइस कैप्टन बना दे रहे हो और वो बॉलिंग सिर्फ दो ही ओवर कर रहा है, तो ऐसे में आप क्या करोगे, आप लोगों का प्लेयर तो वो वेस्ट जा रहा है। तो ऐसे में पहले आप numbers of bowlers, numbers of batsman count करो। आप लोगों को ये सब मैं आप अपने telegram पे बता देता हूँ, तो आप लोग वहाँ पे आ सकते हो, ठीक है। फिलहाल यहाँ पे अगर मैं आप लोगों को ऐसे बताऊँ तो पहले आप लोग देख लो। और ऐसे कई बार होता है ना दोस्तों कि जैसे कि मान लो कोई छः नंबर का एक बैट्समैन है, ठीक है, लेकिन वो पार्ट टाइम बॉलिंग करता है और कई बार होता है ना कि वो अचानक से आता है बॉलिंग करने, चार विकेट पांच विकेट निकाल लेता है। कई बार आप लोगों ने खुद भी ऐसा ऑब्जर्व किया होगा, बहुत सारे मैचों में ऐसा हो जाता है, बहुत कम ही मैचों में होता है लेकिन होता है, ठीक है, कि अचानक से वो कोई पार्ट टाइमर आता है, चार विकेट पाँच विकेट निकाल लेता है। तो ऐसे में फिर दूसरे मुकाबले में ऐसे मतलब ऑलराउंडर या फिर कह सकते हो पार्ट टाइम जो बैट्समैन है उसको काफ़ी ज़्यादा लोग c vc ट्राई करने लगते हैं। लेकिन आप लोग भी देखो, एक तो छः नंबर पे वो खेलेगा और उसके साथ साथ वो मतलब प्रमुख बॉलर भी नहीं है। नंबर्स ऑफ बॉलर्स काउंट करने के बाद अगर मान लो छठे विकल्प या सातवें विकल्प विकल्प के रूप में खेल रहा है और वो अचानक से अगर चार विकेट पाँच विकेट निकाल देता है, तो लगता है कि आप लोगों को बार बार कि फिर अगले मुकाबले में अगर वो खेलता है, मान लो अगले मुकाबले में सपोज वो खेलता है, कोई इंग्लैंड का खिलाड़ी है और मान लो सा, सामने जिम्बाब्वे की टीम है, अचानक से आगे चार विकेट पाँच विकेट निकाल लेता है और अगले मुकाबले में ऐसा होता है कि इंग्लैंड की टीम आप लोगों को सेकंड बैटिंग कर रही है, बहुत सारे लोग उसको c vc बना देंगे और वो ऐसा होता है कि ना वो बॉलिंग करने आया और पाँच छः नंबर पे उसकी बैटिंग ही नहीं आई तो, और काफ़ी ज़्यादा लोग यार ऐसे पिछले मुकाबले के बेस पे उसको मान लो ना बीस परसेंट तीस परसेंट लोग c vc ट्राई करके ले आते हैं। मैंने भी ऐसा का, काफ़ी ज़्यादा मुकाबला देखा है। तो ऐसे में दोस्तों ऐसे खिलाड़ी के पीछे कभी मत भागो, क्योंकि देखो पब्लिक वही करती है जो कि पिछले मुकाबले में हुआ होता है। मैं बार बार कहता हूँ, ठीक है, भीड़ चाल में नहीं चलना चाहिए, आप अपना अलग यूनिक टीम बनाइए, आप काफ़ी बेहतर बना सकते हो। तो होप दोस्तों आप लोगों को ये जो चारों मैंने टॉपिक बताया है फुल प्रैक्टिकल के साथ आप लोगों को एप्लीकेशन पर भी बताया है, तो होप आप लोगों को पसंद आई वीडियो, तो लाइक करना और शेयर भी कर देना। बाकी चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस कर लेना। बाकी आप लोग चाहो तो telegram पे आ सकते हो, वीडियो के डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में लिंक है, लिंक के थ्रू आ सकते हो। बाय द वे किसी रीजन से लिंक वर्क नहीं करता है तो आप लोग मुझको सर्च करके भी यहाँ पे ज्वाइन हो सकते हो। क्रिक टू फाइव एट जीरो लिखकर आप लोग यहाँ पे आ सकते हो। यहाँ पे सब मैं आप लोगों को बताता हूँ कि नंबर्स ऑफ बॉलर्स वगैरह जो जो चीज़ मैंने आप लोगों को गाइड किया है यहाँ पे सब आप लोगों को गाइडेंस मिलती है, फाइनल टीम मिल जाती है। बाकी आप लोग यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना, क्योंकि वहाँ पे मैच प्रिडिक्शन से रिलेटेड वीडियो मिल जाती है जो कि आप लोगों को टीम बनाने में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करती है। बाकी आप लोग सब्सक्राइबर देखकर प्लीज़ मुझको जज मत करना। मेरा एक चैनल था जहाँ पे वन लाख के समथिंग सब्सक्राइबर हुआ करते थे, जो कि कुछ स्ट्राइक इशू की वजह से डिलीट कर दिया गया। ये मेरा सेकंड चैनल है, तो होप आप लोग यहाँ सपोर्ट करना और यहाँ पे ज्वाइन हो जाना। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और अच्छी वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।